सबसे पहले तो दोस्तों आप सभी को अपनी परीक्षाओं के लिए बेस्ट ऑफ लक। दोस्तों इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि परीक्षा सेंटर पर आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स कैरी करने हैं जिनसे आप अपनी परीक्षाएं आसानी से कंप्लीट कर पाएं। साथ ही साथ दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि आपको अपनी परीक्षा की तैयारी के लिए इंपॉर्टेंट Notes कहां पर मिलेंगे और उनके PDF आप कैसे Download कर पाएंगे। वीडियो पूरा देखना है और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना है इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। दोस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे कि आपके परीक्षा सेंटर पर क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर के जाने हैं। तो देखिए, पहला तो आपको अपना एडमिट कार्ड कैरी करना है। एडमिट कार्ड को लेकर दोस्तों काफ़ी कॉलेजों से इन्फॉर्मेशन आ रही है कि एडमिट कार्ड पर कॉलेज की मोहर और कॉलेज के प्रिंसिपल सर के सिग्नेचर भी आपको करवाने होंगे। तो आप दोस्तों अपने कॉलेज से फ़ोन कॉल के माध्यम से कॉल करके एक बार कंफर्म कर लें कि सिग्नेचर करवाने हैं या नहीं करवाने। लास्ट ईयर तो दोस्तों ऐसा कुछ देखने को नहीं मिला था, बट अब की बार दोस्तों काफ़ी सारे नियम चेंज हो रहे हैं, तो इस बार आप जरूर से कॉल करके एक बार कंफर्म कर लें और उसके बाद में ही आप अपना परीक्षा सेंटर पर एडमिट कार्ड लेकर के जाना है परीक्षा देने। और दोस्तों दूसरा, आपको अपनी एक आईडी रखनी है। अगर आपको कॉलेज से आईडी मिली है तब तो अच्छी बात है, अगर नहीं मिली है तो दोस्तों आपको आधार कार्ड या पैन कार्ड इस तरह से कोई डॉक्यूमेंट आपको साथ में रखना है। और इसके साथ में ही दोस्तों ब्लू पेन भी आपको लेकर के जाने हैं, अलग ब्लैक या रेड नहीं ले जाने हैं, सिर्फ ब्लू पेन से ही आपको अपनी कॉपी में सारा मैटर जो है, लिखित परीक्षा आपकी होने वाली है तो आपको लिखित मैटर जो मैंने आपको Notes के वीडियोज बना रखे हैं, प्लेलिस्ट दोस्तों बनी हुई है कंप्लीट, डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा मैं, और PDF भी अवेलेबल है सभी की। जिस भी प्लेलिस्ट पर आप जाएंगे, देखिए पहला पेपर है आपका, मान लो बच्चे और सीखना, तो उसके वीडियोस पर जाएंगे तो उसके लिए दोस्तों आप जैसे ही प्लेलिस्ट पर जाएंगे तो वहां पर दोस्तों आपको सारे वीडियोस जो है यूनिट वाइज मिलेंगे। और जैसे ही आप किसी वीडियो पर क्लिक करेंगे तो उसके डिस्क्रिप्शन में आपको PDF का लिंक भी देखने को मिलेगा। अगर वहां पर नहीं मिलता है किसी कारणवश तो फिर दोस्तों आपको Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां पर सभी की PDF के लिंक डाले हुए हैं जहां से आप आसानी से कर पाएंगे। और दोस्तों मेरा सजेशन आपको यही रहेगा कि आपको वीडियो से ही तैयारी करनी है, PDF के चक्कर में नहीं पढ़ना है, क्योंकि अब कम समय बचा है तो आप दोस्तों PDF पढ़ नहीं पाएंगे। आपको वीडियोज़ प्ले करके इंपॉर्टेंट सारी बातें समझ लेनी है। और वीडियोस को भी दोस्तों नॉर्मल वॉइस में प्ले नहीं करना है, 1.5x में या फिर 2x स्पीड में प्ले करके जल्दी जल्दी सारे वीडियोस देख करके 2-3 बार दोस्तों अगर आप रिवीजन कर लेंगे तो आप आसानी से दोस्तों उसमें 70 से 80% अपना कोर्स कवर कर पाएंगे और आसानी से आपकी परीक्षाएं जो है अच्छी तरह से कंप्लीट हो जाएंगी। और मेन बात दोस्तों, आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी है, अच्छी तरह से जितने आपको क्वेश्चंस आ रहे हैं उनको पहले करते हुए कंप्लीट डिटेल में आपको सॉल्यूशन उनका लिखना है जितना आपको आ रहा है, और उसके बाद में जो क्वेश्चन नहीं आ रहे हैं उनका भी आंसर दोस्तों मन से थोड़ा सा क्वेश्चन से रिलेटेड लिखने की कोशिश करनी है। और एक बात कि आपको कंप्लीट सारे क्वेश्चंस के आंसर अपनी कॉपी में करके आने हैं, क्वेश्चन कोई भी छोड़ करके नहीं आना है, चाहे आपको आता हो या नहीं आता हो, ये आपको जरूर से ध्यान रखना है। इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। आई होप आपके सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे। फिर भी इससे संबंधित आपके कोई भी डाउट्स रहते हैं कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना इसी तरह के और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। जल्दी मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में नई इन्फॉर्मेशन के साथ। Thanks for watching this video.